Hello guys, welcome back to our channel genius mind. और आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक छोटा सा water heater. तो इस water heater को बनाने के लिए आपको सबसे पहले इस टाइप के दो कोको कोला के बोतल के ढक्कन चाहिए होंगे। तो गाइस, जो आपको ढक्कन लेने हैं वो दोनों ढक्कन एक ही साइज़ के लेने हैं ताकि ये आपस में अच्छी तरह से इस टाइप से अटैच हो जाएँ और बिल्कुल लीकेज प्रूफ बन जाए। तो अब गाइस आपको चाहिए होंगे दो स्क्रू। तो मैं इस टाइप के दो बड़े साइज़ में स्क्रू का यूज़ कर रहा हूँ। तो गाइस आपको ये वाले स्क्रू नहीं यूज़ करने हैं, तो आपको वाइट वाले जो वाइट में स्क्रू आते हैं आपको वही वाले स्क्रू यूज़ करने हैं और वो अच्छी तरह से यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से वर्क करेंगे और आपके जो पानी है उसको ज़्यादा ख़राब भी नहीं करेंगे, मेरा मतलब उसको ज़्यादा गंदा भी नहीं करेंगे। तो अब गाइस आपको इस टाइप की एक लीड लेनी होगी। आप देख सकते हो ये मैं कॉपर में ले रहा हूँ, आपको एल्यूमिनियम वाली नहीं लेनी है। अगर आप एल्यूमिनियम वाली लोगे तो वो गर्म हो जाएगी और फिर ख़राब भी हो सकती है, तो इसलिए मैं कॉपर वाली वायर का यूज़ कर रहा हूँ। तो ये बहुत अच्छी तरह से वर्क करेगी। अब गाइस आपको इन दोनों ढक्कन में से किसी भी एक ढक्कन को लेना है, मैं स्क्रू टाइट कर देना है। तो आपको एक स्क्रू लेना है और पेचकस की हेल्प से इस यहाँ पर एक दोनों स्क्रू पर टाइट कर देना है एक एक साइड पर। तो अब मैं स्क्रू को यहाँ पर टाइट कर देता हूँ। तो सबसे पहले गाइस हम इसके ऊपर कॉपर वायर को अच्छी तरह से लिपट लेंगे, इस टाइप से इसके ऊपर अच्छी तरह से कॉपर वायर को लगा देंगे। और आप इसके ऊपर सोल्डरिंग भी कर सकते हो, लेकिन सोल्डरिंग करने की जो कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो अब गाइस इसे मैं यहाँ पर टाइट कर देता हूँ। आप अच्छी तरह से टाइट करिएगा, बिल्कुल भी ढीला मत छोड़ना। तो आप देख सकते हो इसे मैं स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से अच्छी तरह से जल्दी जल्दी टाइट कर रहा हूँ। तो इन दोनों स्क्रू को मैंने टाइट कर दिया। तो गाइस इसको टाइट करने के बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है कि ये कहीं से भी आपस में दोनों स्क्रू आपस में टच नहीं होने चाहिए, अंदर से भी दोनों वायर आपस में टच नहीं होनी चाहिए, नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो हमारा ये इतना हीटर तैयार हो चुका है। अब गाइस इसकी वायर को हम यहाँ से निकालेंगे और यहाँ पर एक छोटा सा कट लगा देंगे। तो उससे पहले हम गाइस इसके बीच में ग्लूगन डाल देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से मजबूत हो जाए। आप देख सकते हो मैंने इसके अंदर ग्लूगन डाल दिया। अब गाइस दूसरे ढक्कन को हम इसके ऊपर चिपका देंगे। तो उसे चिपकाने के लिए हम सुपर ग्लू का यूज़ करेंगे, आप ग्लूगन का भी यूज़ कर सकते हो। तो इसे मैं अब अच्छी तरह से यहाँ पर चिपका देता हूँ, दोनों को एक साइड में रखकर बिल्कुल अच्छी तरह से आपको चिपकाना है, इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। तो अब गाइस हमारा हीटर बन चुका है, लेकिन ये बिल्कुल अच्छी तरह से नहीं तैयार हुआ है। अगर हम इसे किसी भी चीज़ में रखेंगे तो ये टिकेगा नहीं। तो उसे टिकाने के लिए हम यहाँ पर एक प्लास्टिक का पीस लगाएंगे ताकि हम कहीं भी इसे टिका सकें। तो इसे हमने मैंने लगा दिया है। अब हमारा जो water heater है एकदम रेडी हो चुका है। बिल्कुल ही छोटे साइज़ में मैंने बनाया है और बिल्कुल अच्छी तरह से। इसका डिज़ाइन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो गाइस मैं प्लास्टिक का ग्लास ले रहा हूँ, आपको इसे आयरन के किसी भी कंटेनर में नहीं रखना है, आपको प्लास्टिक या फिर ग्लास का यूज़ करना है। तो अब मैं इसे चला देता हूँ सीधा, इसको मैं 220 वोल्ट इनपुट दूंगा। तो आप देख सकते हो ये पानी गर्म होना स्टार्ट हो गया। मैं वीडियो को थोड़ा स्किप कर देता हूँ ताकि आपका टाइम ज़्यादा ख़राब ना हो। तो अब गाइस हमारा जो वाटर है वो गर्म हो चुका है थोड़ा सा। तो अगर हम इसे ज़्यादा देर लगाएंगे तो ये ज़्यादा गर्म हो जाएगा। तो इसलिए अब मैं आपको इसे बाहर निकाल कर दिखाता हूँ। तो आपको इससे पहले बंद करना है और फिर ही इसे बाहर निकालना है। अच्छी तरह से आपको इसमें प्रिकॉशन की ज़रूरत है। तो आपको मैं एक और हीटर बना के दिखाऊंगा जो बिल्कुल सेफ़ होगा। तो अगर आपको फ्रेंड्स हमारा ये हीटर अच्छा लगा हो तो हमारी वीडियो को लाइक share एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिए।